दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का रेलवे ग्रुप डी भर्ती 2019। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, इस समय भी रेलवे ग्रुप डी के लिए लगातार आवेदन किए जा रहे हैं और ये भारी मात्रा में होने की उम्मीद है। बच्चे सबसे ज़्यादा गलती किन तीन चीज़ों में कर रहे हैं उसके बारे में विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, नीचे एक लाल बटन बना होगा जिसको दबाकर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम आपको लगातार रेलवे, एनटीपीसी और ग्रुप डी संबंधित सबसे तेज़ अपडेट प्रोवाइड करते हैं। तो आइए देख लेते हैं कौन सी तीन गलतियाँ हैं जो बच्चे सबसे ज़्यादा कर रहे हैं। तो दोस्तों, पहली बड़ी गलती वो लोग कर रहे हैं फ़ोटो। ठीक है, फ़ोटो आप स्पष्ट रखिए। नोटिफिकेशन में जैसा फ़ोटो दिया गया है, जितने एमबी का दिया गया है, जिस आकार का दिया गया है, उसी प्रकार लगाएं। अगर आप घर पे फॉर्म अप्लाई करते हैं तब भी ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, अन्यथा आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जा सकता है। तो पहला हो गया फ़ोटो, दूसरा हो गया सिग्नेचर। सिग्नेचर भी आपको ठीक से बनानी है, सिग्नेचर की वजह से भी फॉर्म रिजेक्ट होते हैं। पिछली बार रेलवे में ऐसा हुआ था कि फ़ोटो और सिग्नेचर की वजह से बहुत सारे बच्चों के फॉर्म रिजेक्ट कर दिए गए थे। तीसरी बड़ी गलती क्या है? बड़ी गलती ये है कि बैंक डिटेल, बैंक डिटेल जिसमें आपको आपका पैसा वापस चाहिए वो आपको बैंक डिटेल लगानी है। बच्चों के पैसे वापस नहीं आ रहे हैं पिछली बार की परीक्षा के कारण सिर्फ यही है, गलत बैंक डिटेल। अगर आप स्वयं फॉर्म भरते हैं तो आपको विशेष ध्यान देना है, आप वही बैंक डिटेल लगाइए जिससे आपको पैसा वापस आने में सुविधा हो सके। दूसरी बात, अगर आप साइबर कैफ़े या कहीं अलग से जाकर फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं किसी दूसरे के थ्रू, तो आपको ध्यान रखना है, उससे संपर्क में रहना है, क्योंकि जो पैसा होगा वो उसी अकाउंट पर आएगा जहां पर आप वो नंबर डालेंगे। ठीक है, तो फॉर्म भरते वक्त आपको ध्यान रखना है, बैंक अकाउंट कोशिश करिए अपने या अपने किसी परिवारजन का लगाइए, जिससे आपको फ़ायदा होगा और आपका पैसा परीक्षा देने के पश्चात आपके अकाउंट में आ जाएगा। आप सभी को ये भी पता होगा कि कि पैसा सिर्फ उन्हीं विद्यार्थियों का आता है जो सी बी टी वन देते हैं, कंप्यूटर आधारित परीक्षा देते हैं, उन्हीं का पैसा वापस आता है, अन्यथा परीक्षा में शामिल ना होने वाले उम्मीदवारों का पैसा वापस नहीं आता है। ठीक है, तो सबसे बड़ी बात यह है, यही तीन गलतियां हैं जो बच्चे सबसे ज़्यादा कर रहे हैं। फ़ोटो स्वयं फॉर्म भरते वक्त आपको विशेष ध्यान रखना है, दूसरा सिग्नेचर, सिग्नेचर भी आपको ठीक से करनी है, तीसरा बैंक डिटेल आपको बिल्कुल सही लगानी है। बच्चे गलतियां कर रहे हैं, उनको इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो ये गलतियां ना करें, और अगर आपसे ये गलतियां हुई हैं तो मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।